hezbollah प्रमुख hassan nasrallah को निपटाने के बाद इजरायली सेना चैन से नहीं बैठी है, बल्कि उसने लेबनान पर और ज्यादा भीषण हमले शुरू कर दिए हैं। लेकिन इस सब के बीच अपनी मौत से पहले नसरल्लाह ने कहा था कि वो वर्षों से इस इंतजार में बैठे हैं कि इजरायली सेना लेबनान में घुसे और अगर ऐसा हुआ तो ये हमारा सपना पूरा हो जाएगा। लेकिन नसरल्लाह की मौत के बाद hezbollah की कमर टूट चुकी है और अब वो नेतृत्व विहीन हो चुका है। लेकिन इस सब के बीच सवाल ये उठ रहा था कि क्या Israel लेबनान पर जमीनी हमला करेगा या नहीं। तो इसको लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल अमेरिकी अखबार the wall street journal ने खुलासा किया है कि हालिया दिनों में आईडीएफ की स्पेशल फोर्स लेबनान में hezbollah की बनाई सुरंगों में घुसी थी। हालांकि इन ऑपरेशन में छोटी संख्या में आईडीएफ के जवान लेबनान में घुसे थे, लेकिन इसका टारगेट लेबनान पर जमीनी हमले करने की तैयारी करना था। और अब ऐसा लग रहा है कि आईडीएफ बड़े स्तर पर लेबनान में जमीनी हमला करने के लिए घुस सकती है। लेकिन इस ऑपरेशन में hezbollah की सुरंगें आईडीएफ के लिए एक सबसे बड़ी चुनौती होंगी, जो पूरे लेबनान में हजारों किलोमीटर तक फैली हैं। वहीं Israel के रक्षा मंत्री योव गैलेंट ने बेहद ही मजबूती से इशारा किया है कि इजरायली सेना hezbollah के खिलाफ हमला करने के लिए लेबनान में घुसने जा रही है। इसको लेकर गैलेंट ने कहा कि hezbollah के प्रमुख hassan nasrallah का सफाया एक महत्वपूर्ण कदम था, लेकिन ये सब कुछ नहीं है। अगर दूसरी तरफ कोई ये नहीं समझता कि इन क्षमताओं का क्या मतलब है, तो ये सब क्षमताएं हैं और आप इस कोशिश का हिस्सा हैं। हमें भरोसा है कि आप कुछ भी हासिल करने में सक्षम होंगे। इस सब के बीच अब hezbollah को भी लगने लगा है कि आईडीएफ कभी भी उसके ऊपर जमीनी हमला कर सकती है और यही वजह है कि नसरल्लाह के जाने के बाद hezbollah के डिप्टी चीफ शेख नईम कासिम ने Israel को ललकारा है। उन्होंने कहा कि hezbollah Israel के किसी भी जमीनी हमले का जवाब देने के लिए तैयार है।
سنواجه أي احتمال ومستعدون. إذا قرر الإسرائيلي أن يدخل بريا فالقوات، قوات المقاومة، جاهزة للالتحام البري.
नहनु अअद्दैना वतजहज़ना वबित्तवक्कुल अला अल्लाह तआला वाथिकून अन्न अल-अदुव्व अल-इस्राईली लन युहक़्क़िक़ अहदाफ़हु वसनखरुज मुंतसिरीन मिन हाज़िहिल मअरका।
आपको बता दें कि नसरल्लाह की मौत के बाद hezbollah के ज्यादातर टॉप कमांडर अंडरग्राउंड हो चुके हैं और शेख नईम ने भी ये वीडियो किसी गुप्त स्थान से रिकॉर्ड किया है। नईम का कहना है कि hezbollah Israel के खिलाफ जंग जारी रखेगा, भले ही ये कितनी भी लंबी चले। उनका कहना है कि Israel कभी भी अपने लक्ष्य को हासिल नहीं कर पाएगा। hezbollah के डिप्टी चीफ ने यह भी कहा कि हम जल्द से जल्द आंतरिक प्रक्रिया के तहत नए hezbollah प्रमुख का चुनाव कर लेंगे।